Hello everyone, welcome to my channel Literature Square. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारा जो टॉपिक रहेगा बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही फेमस टॉपिक है। सो, वो टॉपिक है can the subaltern speak. So आज की हमारी वीडियो का टॉपिक यही है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले I would like to request कि अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं या आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको ऐसे रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सो, दोस्तों, ये जो हमारा टॉपिक है can the subaltern speak, ये एक एसे है और ये एसे जो लिखा था ये लिखा था GayatriChakravortySpivak जी ने। ये एक इंडियन लिटरेरी क्रिटिक हैं, बहुत ही फेमस हैं। तो ये जो एसे है ये इनके द्वारा लिखा गया था। एसे स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ी सी डिटेल्स GayatriChakravortySpivak जी के बारे में बता देती हूँ, तो वो आपको एसे समझने में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। Gayatri Spivak is an Indian scholar, literary theorist and feminist critic. ये काफ़ी फेमस इंडियन स्कॉलर है, लिटरेरी थ्योरिस्ट और फेमिनिस्ट क्रिटिक भी हैं। She is a leading contemporary feminist deconstructionist who pays careful attention to issues of gender and race. ज़्यादातर जो इनके दोस्तों टॉपिक्स होते हैं वो जेंडर और रेस के इशू पे होते हैं, यानी जो हम सेक्सुअल डिफरेंस है सोसाइटी में, मेन वीमेन में और ये जो मेल फीमेल में, ज़्यादातर इनके टॉपिक्स उस पर रहते हैं। She is considered one of the most influential post colonial intellectual. ये पोस्ट कॉलोनियल इंटेलेक्चुअल हैं और बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल हैं, ये बहुत इन्फ्लुएंस्ड हैं लोग इनसे। Gayatri Spivak is best known for her essay Can the Subaltern Speak. और जो सबसे ज़्यादा इन्हें जाना जाता है वो इस एसे के लिए जाना जाता है can the subaltern speak, जो हम आज पढ़ेंगे। The muteness of women in post colonial societies is the main issue which her work confronts. ये जितने भी इनके एसे हैं, जितने भी इन्होंने अपने काम लिखे हैं, जितनी भी इन्होंने चीज़ें लिखी हैं, उसमें सबसे ज़्यादा जो इशू है, सबसे मेन इशू जो इनका रहता है वो ये रहता है कि पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटीज़ में जो वुमेन का दर्जा है, जो उनकी म्यूटनेस है, यानी वो चुप रहती है, उन्हें बोलने नहीं दिया जाता है, अभी उनको इतने राइट्स नहीं दिए गए हैं कि वो अपनी बात रख पाएँ। उनके ज़्यादातर जो इशू होते हैं वो इस पे रहते हैं। तो चलिए मैं आपको एसे के बारे में बता देती हूँ। Spivak's essay Can the Subaltern Speak address the way the subaltern woman is constructed as absent or silent or not listened to. अभी जो स्पिवाक जी का एसे है can the subaltern speak, ये इस तरह से बनाया गया है कि जिसमें हमें ये बताया गया है कि जैसे औरतें जो हैं, सबल्टर्न वुमेन जो हैं, वो एब्सेंट रहती हैं, साइलेंट रहती है, जिन्हें सुना नहीं जाता जिनकी बातों को। The use of the term subaltern is influenced by the Italian thinker Antonio Gramsci. ये जो सबल्टर्न टर्म है ये सबसे पहले जो इंट्रोड्यूस कराई थी वो एक इटालियन थिंकर हैं एंटोनियो ग्राम्स्की, उन्होंने इंट्रोड्यूस कराई थी। तो इसलिए स्पिवाक जी ने ये टर्म अपने एस्से में यूज़ किया है सबल्टर्न। अब सबल्टर्न मतलब क्या होता है, क्यों इन्होंने ये वर्ड यूज़ करा है? Subaltern means of inferior rank. Subaltern का मतलब होता है इंफीरियर रैंक, जो छोटी रैंक है।
और ये टर्म क्यों यूज़ की गई है? The term is used for women, blacks, the colonized and the working class. ये टर्म इन्होंने वुमेंस के लिए, ब्लैक लोग जो होते हैं उनके लिए, कॉलोनाइज्ड और वर्किंग क्लास लोग जो होते हैं उनके लिए यूज़ की गई है। Spivak introduces the question of gender and sexual difference in the work. अब उन्होंने अपने इस एस्से में क्या बताया, जो जेंडर और सेक्सुअल डिफरेंस जो होता है सोसाइटी में, इन्होंने इस एस्से में उसके बारे में बात की है। Subaltern according to her is those who belongs to the third world countries. Spivak ji के अकॉर्डिंग सबल्टर्न कौन है? वो लोग हैं जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज से बिलोंग करते हैं। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ क्या होती है? जो अनडेवलप्ड नेशन होते हैं। अब ऐसा क्यों है? Because it is impossible for them to speak up as they are divided by gender, caste, region, religion and other narratives. अब वो अपनी बात क्यों नहीं रख पाते, वो क्यों नहीं बोल पाते जो थर्ड वर्ल्ड नेशन के लोग हैं? क्योंकि उनको उनकी जेंडर से, कास्ट से, रीजन से, रिलीजन से या और भी कई तरीक़ों से डिवाइड कर देते हैं लोग कि तुम नहीं बोलोगे, या मान लो दो बड़ी रैंक के लोग हैं और एक छोटी रैंक का आदमी है, तो ऑब्वियस सी बात है वो दो बड़ी रैंक के लोग उस छोटे आदमी को नहीं बोलने देंगे। तो ये थर्ड वर्ल्ड नेशंस के जो लोग होते हैं इनको क्यों नहीं बोलने दिया जाता है? क्योंकि उनको डिवाइड कर देते हैं कि नहीं नहीं तुम्हारा ये जेंडर है, तुम नहीं बोलोगे, तुम तो लेडी हो, तुम कैसे बोल रही हो, या तुम्हारी ये कास्ट है, तुम तो नीची कास्ट से बिलोंग करते हो, तो तुम्हारी बात नहीं सुनी जाएगी। She wants to give voice to the subalterns who cannot speak or who are silent. She focuses on speculations made on widow sacrifice. So इन्होंने स्पिवाक जी ने इस एस्से के थ्रू उन लोगों को आवाज़ देने की कोशिश करी है, उन सबल्टर्न्स को जो बोल नहीं सकते। बोल नहीं सकते इन the sense ऐसा नहीं उनके पास ज़बान नहीं है कि वो अपनी बात नहीं रख पा रहे लोगों के आगे, उनके लिए इन्होंने एक यूज़ किया है। और those who are silent, जो अपन जो बोल ही नहीं पा रहे, जो चुप हैं, जो बोल नहीं पा रहे, वो उनको आवाज़ देना चाहती है इस एस्से के through. She focuses on speculations made on widow sacrifice. और इस एस्से में उन्होंने एक एग्जाम्पल भी लिया है, वो किसका? विडो सेक्रीफाइस का। She takes the example of sati. अब सती प्रथा तो आप सभी को पता होगा क्या थी, तो इन्होंने इस एस्से में उसका एग्जाम्पल लिया है। Sati was a practice among the Hindus in which a woman was burnt alive with the pyre of her dead husband. अब सती आप सभी को पता है एक प्रथा थी जिसमें क्या करते थे हिंदू लोग जो थे, अगर किसी औरत का पति मर जाता था तो उस औरत को ज़िंदा ही उसके पति की चिता के साथ जला दिया जाता था। तो ये जो भी प्रथा थी ये काफ़ी ज़्यादा, मतलब आप ये देखिए, आउटडेटेड ऑर्थोडॉक्स सोच थी। तो क्या हुआ जब ब्रिटिशर्स आए, when the Britishers came to India they outlawed this practice which also helped them to secure their rule in India. जब ब्रिटिशर्स आए उन्होंने इस प्रथा को देखा तो उन्होंने क्या करा, इस प्रथा को बंद करा दिया, इस प्रथा पे रोक लगाया, जिसकी वजह से उन्हें इंडिया में अपना रूल सिक्योर करने का एक और तरीका मिला। क्योंकि अब उन्होंने ऑब्वियस ही बात है वो औरतों को बचा रहे थे, जिंदा औरतों को जब अपने पति की लाशों के साथ मरना पड़ता था, तो ब्रिटिशर्स ने आके वो चीज़ रोकी, तो उससे उनका इंडिया में रूल और भी ज़्यादा क्या हुआ, स्ट्रॉन्ग हो गया।
According to the Britishers, white man saved brown women from brown man. और जब उन्होंने ऐसा करा तो क्या हुआ, एक स्टेटमेंट जो थी ये फैल गई कि white man saved brown women from brown man, कि गोरे लोगों ने, यानी ये ब्रिटिशर तो ऑब्वियसली वाइट मैन है और हम Indians brown man brown women हैं, तो उन्होंने कहा कि वाइट मैन ने ब्राउन वुमेन को यानी इंडियन औरतों को इंडियन आदमियों से बचाया है। This statement created a truth that Indians are barbarians and Britishers on the other hands are civilized. और इस स्टेटमेंट से एक सच भी पैदा हो क्या कि इंडियंस बारबेरियन हैं। बारबेरियन यानी जंगली हैं, अनसिविलाइज्ड हैं, उन्हें कुछ नहीं पता, किसी कल्चर की उन्हें नॉलेज नहीं है। और वहीं दूसरी तरफ ब्रिटिशर्स सिविलाइज्ड हैं, क्योंकि ये ऑर्थोडॉक्स सोच और ये जो औरतों को जलाना है, सती प्रथा है, ये वहाँ पे नहीं होता। Spivak points out that the oppressed are being more silent. Spivak ने इस एस्से के थ्रू ये भी बताया है कि जो ऑप्रेस्ड लोग होते हैं, जिन पे ज़्यादा अत्याचार होते हैं, वो ज़्यादा साइलेंस रहते हैं, वो ज़्यादा चुप हैं। She refused the idea which shows Western world is more civilized and superior. अब उन्होंने इस आइडिया को भी रिफ्यूज़ करा, यानी इस आइडिया को भी अपनाने से ही इनकार कर दिया कि लोग जो कहते हैं ना कि वेस्टर्न वर्ल्ड यानी ये जो अंग्रेज़ों के देश हैं कि ये बहुत ज़्यादा सिविलाइज्ड और सुपीरियर हैं, तो स्पिवाक ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया। और अब अभी देखिए उन्होंने इस एस्से में सबल्टर्न्स की बात क्यों करी। She talks about subaltern and their place in society because they are also active part of the society. अब उन्होंने सबल्टर्न के बारे में बात इसलिए करी क्योंकि सबल्टर्न भी हमारी ही सोसाइटी का एक एक्टिव पार्ट है, इसलिए उन्होंने इसके अंदर सबल्टर्न्स के बारे में बात करी। स्पिवाक ने ये भी कहा कि अब जैसे लोग कहते हैं कि to be heard and to be known the subaltern native must adopt western ways of knowing. लोगों ने जब ये कहा कि भाई अगर तुम्हें अपने आप को सुनवाना है, अपने आप को तुम चाहते हो लोग तुम्हें जाने, तो तुम्हें वेस्टर्न तरीके अपनाने पड़ेंगे लो, लो अपने आप को बताने के लिए, लोगों के सामने अपने आप को जाहिर करने के लिए। लेकिन स्पिवाक ने इस बात से इनकार करा। उन्होंने कहा कि अगर हम सारी चीज़ों के लिए वेस्टर्न तरीका अपनाएंगे तो कभी भी एक सबल्टर्न नेटिव अपने नेटिव तरीके में तो किसी को अपनी बात जाहिर कर ही नहीं पाएगा। तो इसलिए वो इस चीज़ के एकदम खिलाफ थी। और इस एस्से के थ्रू उन्होंने उन्हीं सबल्टर्न लोगों को, यानी जो वुमेन हैं जो बोल नहीं पाती, हमारे वर्किंग क्लास के लोग हैं जो अपनी बात नहीं रख पाते, जिन्हें बहुत ज़्यादा ऑप्रेस किया जाता है, जिन्हें बहुत ज़्यादा सताया जाता है, तो इन्होंने इस एस्से के थ्रू उन लोगों की जो बातें हैं वो बताने की कोशिश करी है। सो I hope आपको ये समझ में आई होगी वीडियो। इन केस आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप उसको प्लीज़ कमेंट पे मेंशन कर सकते हैं। किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे अगर आपको कोई वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट में मेंशन करके बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.